नमस्कार साथियों, मैं मिंटू सिंह आपका स्वागत करता हूं Vision Academy की ऑनलाइन क्लास में। देखिए, आज जो हम पोएम करने जा रहे हैं उस पोएम का नाम है नाइट ऑफ the scorpion और इसको फेमस पोएट Nissim Ezekiel ने लिखा है, जो कि एक इंडो एंग्लियन पोएट थे, एक भारतीय कवि थे। ओके, तो Nissim Ezekiel जिनका जन्म 1924 को हुआ, एक इंडो एंग्लियन या इंडियन ज्यूइश पोएट थे। ओके, और इन्होंने पोस्ट कॉलोनियल लिटरेरी वर्क्स लिखे हैं। इनके जो वर्क्स हैं वो जाने जाते हैं पोस्ट कॉलोनियल लिटरेरी वर्क से। मतलब ब्रिटिश एम्पायर ख़त्म हो चुका था इंडिया में जब इन्होंने लिखना स्टार्ट किया, 1952 के आसपास की बात है, तो इसलिए इनको पोस्ट कॉलोनियल लिटरेरी पोएट कहा जाता है। तो देखिए, इनका जन्म हुआ था 16 दिसंबर 1924 में, 16 दिसंबर 1924 बॉम्बे प्रेसिडेंसी में। तब मुंबई का नाम बॉम्बे था, बॉम्बे प्रेसिडेंसी। ओके, तो ब्रिटिश इंडिया में इनका जन्म हुआ और इनकी डेथ हुई रिसेंटली 2004 में, 9 जनवरी 2004 मुंबई महाराष्ट्र में। इनको एक बीमारी थी, बीमारी थी अल्जाइमर डिजीज़। इस बीमारी के कारण इनकी मौत हो गई Nissim Ezekiel. देखिए, इनको साहित्य अकादमी अवार्ड मिला है 1983 में। साहित्य अकादमी अवार्ड मिला है 1983 में। इनके वर्क था later days arms, later days arms. तो इस वर्क के कारण इनको साहित्य अकादमी अवार्ड मिला था और 1988 में इनको पद्मश्री अवार्ड भी मिला था। और ये एडिटर थे the quest magazine के, एक मैगजीन थी the quest, उसके एडिटर थे। और इन्होंने एक कलेक्टेड पोएम की इनकी जो कलेक्शन थी 1952 से 1988 तक जितनी भी पोएम्स लिखी थी उनकी एक कलेक्शन लिखी थी कलेक्टेड पोएम्स, जो कि पब्लिश हुई थी 1989 में कलेक्टेड पोएम के नाम से। ये जो पोएम है the night of the scorpion, night of the scorpion, ये इनके कलेक्शन था the exact name, जो 1965 में पब्लिश हुआ था, उसमें ये पब्लिश हुई थी 1965। इस कलेक्शन में ये पोएम है the night of the scorpion. ये पोएम लिखी तो 1953 के आसपास गई है, लेकिन इसको पब्लिश एक वॉल्यूम में करवाया था the exact name में। देखिए, इस पोएम में ज़्यादा कोई डिफ़िकल्ट लैंग्वेज नहीं है और इस पोएम के बारे में ज़्यादा बताने वाली कोई चीज़ नहीं है, इसलिए मैंने पोएम के बारे में कुछ नहीं लिखा है, सिर्फ पोएट का इंट्रोडक्शन दिया है, क्योंकि इसकी बहुत ही सिंपल सी लैंग्वेज में एक स्टोरी बताती है ये पोएम। और एक ग्रामीण जीवन को चित्रित किया है इन्होंने और एक selfless selfless love of mother बताया है कि माँ कितना निस्वार्थ प्रेम अपने बच्चों से करती है। तो देखते हैं हम इस पोएम को, आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए।
चलिए अब हम इस पोएम को एक्सप्लेन करते हैं। एक्सप्लेन करने से पहले मैं बता दूं कि ये जो पोएम है इसकी थीम क्या है, किस थीम पर बात कर रहे हैं हम। देखो, एक तो थीम है इसके selfless love of mother, okay, और एक है portrayal of Indian rural life, okay. तो एक तो इसमें सेल्फलेस लव ऑफ मदर बताया और दूसरा portrayal of Indian rural life, कि भारतीय ग्रामीण जीवन कैसा है, कैसे लोग रहते हैं, कितने हेल्पफुल लोग होते हैं, कितने क्लोज निट एनवायरनमेंट में रहते हैं वो। मतलब एक बंदे को प्रॉब्लम होती है तो सारे इकट्ठे हो जाते हैं, तो उनका एनवायरनमेंट जो है बड़ा ही क्लोज निट एनवायरनमेंट है, ओके, जिस माहौल में वो रह रहे हैं। तो ये कुछ थीम इस पोएम के माध्यम से एक्सप्रेस करनी चाहिए पोएट ने। देखिए, इस पोएम को लिखने का कोई रेगुलर मीटर नहीं है, कोई रेगुलर स्टैंजास नहीं है, ठीक है, और कोई रेगुलर स्टैंजा नहीं है, कोई रेगुलर मीटर नहीं है, तो इसको हम कह सकते हैं कि ये फ्री वर्स में लिखी गई है, मतलब स्वतंत्र छंद लिखे गए हैं इसमें, फ्री वर्स में लिखी गई ये पोएम है। तो करते हैं शुरू। I remember the night my mother was stung by a scorpion. मुझे आज भी याद है वो रात जब मेरी माँ को एक बिच्छू ने काट लिया था। ध्यान रखना, ये पोएट का पर्सनल एक्सपीरियंस था, ये पोएट का पर्सनल एक्सपीरियंस था जो शेयर कर रहा है। तो I remember the night my mother was stung by a scorpion, कि मुझे वो रात आज भी याद है जब मेरी माँ को एक बिच्छू ने काट लिया था। Ten hours of steady rain had driven him to crawl beneath the sack of rice. तो बड़ी सिंपल लैंग्वेज है। Ten hours of steady rain, steady होती है कंटिन्यूसली, लगातार निरंतर होने वाली, okay. Ten hours of steady rain had driven him to crawl beneath the sack of rice, मतलब बाहर दस घंटे से बरसात हो रही थी, तो बाहर बरसात हो रही थी तो बिलों में पानी भर जाएगा। लगातार दस घंटे से बरसात हो रही थी तो ऑब्वियस सी बात है कि बिलों में पानी भर गया, भर गया था, इसलिए क्या है, बिच्छू बाहर निकलकर घर में घुस गया और आकर चावल की बोरी के पीछे छिप गया। Parting with his poison flesh, अपना पॉइजन पार्ट करके, अपने से अलग करके, मतलब माँ को डंक मारकर, पॉइजन फ्लैश, फ्लैश होता है चमकदार, बहुत ही चमकदार, जो उसकी पूंछ में डंक होता है ना, उसको अपने से अलग करके, बिच्छू जब डंक मारता है तो अपनी पूंछ में से, उसकी पूंछ में डंक होता है और पीछे से छोड़ के चला जाता है। Of diabolic tell, diabolic tell का मतलब है दैत्यकार, राक्षस के समान। तो बहुत ही राक्षस के समान भयानक जो पूंछ थी उसको छोड़ गया इन द डार्क रूम, एक अंधेरे कमरे में। ठीक है, मेरी माँ एक अंधेरे कमरे में बैठी हुई थी। ग्रामीण जीवन है, लाइट वगैरह नहीं होगी, आगे पता चल जाएगा आपको कि एक गांव का घर है, वहाँ लाइट वगैरह है नहीं, बरसात आ रही है, तो अंधेरे कमरे में माँ बैठी हुई थी। तो उस अंधेरे कमरे में आया और अपनी चम-, चमकदार जो जहर वाली पूंछ है, दैत्यकार पूंछ है, वो छोड़कर चला गया। He risk the rain again. Risk का मतलब है जोखिम उठाकर बरसात में चला गया, क्योंकि बरसात में जाने का जोखिम क्यों उठाया, क्योंकि उसको यहाँ खतरा लगा कि यहाँ रुकना अब खतरे से खाली नहीं है। उसको पता है कि मैंने माँ को डंक मार दिया है, इस पोएट की माँ को डंक मार दिया है, अब क्या है, मैं बाहर चला जाऊँ नहीं तो लोग आकर मुझे मार देंगे। He risk the rain again, the peasant came like the swarm of flies. तो जो किसान है, पीजेंट्स हैं, came like the swarm of fly, जैसे मक्खियों का झुंड आता है ना, स्वैम ऑफ फ्लाइज उनको कहा गया है, मक्खियों के झुंड के समान है। देखो लाइक वर्ड का यूज हो रहा है और पीजेंट का कंपैरिजन स्वैम ऑफ फ्लाइज से हो रहा है, तो यहाँ क्या है, सिमिली है। ओके, ध्यान रख लेना, यहाँ है सिमिली। नेक्स्ट है and buzzed the name of God a hundred times, and buzzed the name of God a hundred times. देखो बज्ड एंड हंड्रेड टाइम्स, ये दोनों फिगर ऑफ स्पीच यूज हुए हैं इसमें। देखो हंड्रेड टाइम्स जरूरी नहीं है कि सौ बार ही लिया हो, सैकड़ों बार, हंड्रेड टाइम्स का है, सैकड़ों बार लिया है। तो किसी बात को बढ़ा चढ़ाकर कहा जाता है, तो यहाँ क्या हो रहा है, हाइपरबोल हो रहा है। ठीक है, हाइपरबोलिक एक्सप्रेशन है, हाइपरबोल हो रहा है। और बज्ड, जब किसी वर्ड से ऐसा प्रतीत होता है कि कोई साउंड प्रोड्यूस करने के लिए वो वर्ड यूज किया गया है, जैसे हिस, बज, ठीक है, तो ये जो शब्द है ना, इसको जब यूज किया जाता है तो हम फिगर ऑफ स्पीच कहते हैं ऑनोमेटोपिया। तो इस फिगर ऑफ स्पीच का यूज हुआ है, जो साउंड प्रोड्यूस करने वाले वर्ड्स यूज किए जाते हैं उसको ऑनोमेटोपिया बोल देते हैं, जैसे buzzed. Okay, and buzzed the name of God a hundred times, और सैकड़ों बार भगवान का नाम लिया। तो इससे क्या पता चलता है कि आस पड़ोस के लोग आकर मक्खियों के झुंड के समान इकट्ठे हो गए, आकर उस माँ के लिए प्रेयर कर रहे हैं, तो क्लोज नीट एनवायरनमेंट में रह रहे हैं वो, क्योंकि पड़ोसियों को पता है, उनको फिक्र है कि अगर हम भगवान का नाम लेंगे तो ये बच जाएंगे। थोड़ा सा सुपरस्टिशन भी इसमें बताया गया है कि सुपरस्टिशन, ये भी इसकी एक थीम हो सकती है कि सुपरस्टिशन के बारे में बताया गया है।
The peasant came like the swarm of flies and buzzed the name of God hundred times to paralyse the evil one. कि ये जो इविल है, ये जो बुराई है, इसको पैरालाइज हो जाए। देखो पैरालाइज वर्ड यूज क्यों किया गया है? पैरालाइज का मतलब होता है लकवा मार जाना। ऐसी मान्यता है, ऐसा माना जाता है कि जब बिच्छू काट लेता है, बिच्छू के काटने के बाद जैसे जैसे वो चलता है उसमें मूवमेंट होती है, वैसे वैसे शरीर में जो जहर की मूवमेंट होती है वैसे वैसे जहर फैलता है। अगर एक जगह पर टिक के बैठ जाए तो ना तो दर्द होता है ना जहर ज़्यादा फैलता है। जैसे जैसे उसकी बॉडी में मूवमेंट होगी बिच्छू के, वैसे वैसे उसके जहर की मूवमेंट होगी। तो इसलिए उन्होंने प्रे किया है कि इसको पैरालाइज हो जाए, लकवा मार जाए, जहाँ है वहीं टिक कर बैठ जाए। The evil one, the evil one वो बुराई कौन? बिच्छू। तो यहाँ क्या है, रूप प्रदान किया जा रहा है बुराई का, तो यहाँ है मेटाफर, रूपक। Okay, to paralyse the evil one with candles and lanterns. तो कैंडल्स और लैंटर्न्स, लालटेन और मोमबत्तियां लेकर आए। Throwing giant scorpion shadow on the sun baked walls. सूर्य में पकी हुई जो दीवारें हैं, कच्ची मिट्टी की दीवारें, सन बेक्ड वॉल का मतलब ये है कि कच्ची मिट्टी की दीवारें। Okay, throwing giant scorpion shadow, जब वो आए तो बिच्छू के समान, बिच्छू के काफ़ी सारे पैर होते हैं ना, तो इस तरीके से काफ़ी सारे लोग आ रहे थे, उनकी हाथ की परछाइयाँ बन रही थी, तो ऐसा लग रहा था कि बहुत बड़ी बिच्छू की परछाई दीवार पर पड़ रही हो। ठीक है, throwing giant scorpion shadow on the sun baked walls. तो सूर्य में पकी हुई दीवारें कच्ची दीवारों को कहा है। तो इसमें दो चीज़ें आपको पता चली, एक तो जो इन्वायरमेंट है वो बड़ा ही क्लोज नीट एनवायरनमेंट है और गांव के लोग जो हैं वो एक दूसरे के प्रति बहुत ज़्यादा केयरफुल हैं, इसलिए सारे के सारे इकट्ठे होके आ गए और माँ के लिए प्रेयर कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। They searched for him but he was not found. तो जितने भी गांव वाले आए थे उन्होंने उस बिच्छू की तलाश की। हिम बिच्छू के लिए आया है, स्कॉर्पियन के लिए आया है। He was not found, वो नहीं मिला। They click their tongues with every movement the scorpion made, his poison moved in mother's blood, they said. Okay, तो they click their tongue, click their tongue होता है अपनी जबान से भगवान का नाम लेना या बड़बड़ाना, ठीक है, बड़बड़ाना। तो वो मुंह ही मुंह में कुछ बोल रहे थे, मन ही मन में कुछ बड़बड़ा रहे थे, बोल रहे थे। तो यहाँ क्लिक वर्ड यूज हुआ है, ये भी कोई साउंड प्रोड्यूस करने के लिए हुआ है, तो यहाँ भी क्या है, ओनोमोटेपिया।
Onomatopoeia, okay. With the every movement the scorpion made, his poison moved in mother's blood. Her movement, हर गतिविधि, जितना ही वो चलेगा, the scorpion made his poison moved in mother's blood, उतना ही माँ के शरीर में जहर फैलेगा। मैंने पहले बता दिया था आपको कि ऐसा माना जाता है कि जैसे जैसे बिच्छू चलता है उसका जहर फैलता है। They said, उन्होंने कहा, may he sit still, they said. Okay, तो वो कहने लगे कि काश वो बैठ जाए, काश वो बैठ जाए। May the sins of your previous birth be burn away tonight, कि भगवान करे काश ऐसा हो कि तुम्हारे जो पिछले जन्म के पाप हैं वो इस जन्म में क्या है, धुल जाएं, जल जाएं, ख़त्म हो जाएं। बर्न्ट का मतलब जल जाना होता है, नाश हो जाए तुम्हारे पिछले जन्म के पापों का। कहते हैं कि <clears throat> पिछले जन्म में जो पाप किए हैं तो उसका फल हमें इस जन्म में मिलेगा। शायद इसीलिए भगवान ने इस बिच्छू को भेजा है बदला लेने के लिए। पिछले जन्म में इसने कुछ पाप किए होंगे तो जिसका <clears throat> बदला लेने के लिए भगवान ने इसको भेजा है बिच्छू को। तो may your suffering decrease the misfortune of your next birth, कि काश ऐसा हो, भगवान करे कि ऐसा हो कि ये जो दुख तुम पे आया है, ये जो मिसफॉर्चून तुम पे आया है, तुम्हारे अगले जन्म, ठीक है, ये जो पीड़ा तुम उठा रही हो, अगले जन्म के दुखों को कम कर दे, ठीक है। मे योर सफरिंग डिक्रीज, ये जो पीड़ा तुम उठा रही हो डिक्रीज, कम कर दे, misfortune of your next birth, they said, ये गांव वालों ने कहा है। तो कुछ गांव वाले ये बोल रहे थे कि इसने पिछले जन्म में कोई पाप किए होंगे, उसका फल इस जन्म में मिला है, तो भगवान करे कि ये ठीक हो जाए। कुछ कह रहे थे कि अगले जन्म में जो दुख आने थे इसी जन्म में मिल गए, अगला जन्म इसका सही हो गया। May the sum of evil balance in this unreal world, कि सम ऑफ इविल, जो बुराई है तो उसका योग, बुराइयों का योग क्या हो जाए, बैलेंस हो जाए, संतुलित हो जाए, इन दिस अनरियल वर्ल्ड, इस अवास्तविक संसार में, against the sum of good, मतलब अच्छाइयों के अगेंस्ट। जैसे एक तराजू के में बताया गया कि जैसे मरने के बाद भगवान के पास आते हैं, एक तराजू में अच्छे कर्म रखे होते हैं, एक तराजू में बुरे कर्म रखे होते हैं, तो भगवान करे ये बैलेंस बन जाए, ऐसा ना हो कि बुरे कर्म ज़्यादा हों और अच्छे कर्म कम हो, तो ये चल बसेगी, ये इस दुनिया में नहीं रहेगी। तो भगवान करे इसने पिछले जन्म में कोई पुण्य किए हों या इस जन्म में कोई पुण्य किए हों और पिछले जन्म के कोई पाप हों, उनका आपस में बैलेंस बन जाए, जो कुछ भी है बैलेंस बन जाए। May the sum of evil balance in this unreal world Against the sum of good, okay, तो जो इसने अच्छे कर्म किए हैं, गुड कहा गया अच्छे कर्मों को, ओके, और इविल कहा गया है बुरे कर्मों को। तो इसके जो अच्छे कर्म हैं बुरे कर्मों से क्या है बैलेंस हो जाए, उतने बुरे कर्म किए हों उतने अच्छे कर्म किए हों, अच्छे कर्म ज़्यादा हों तो वो बच जाए। Become diminish by your pain they said, तो उन्होंने कहा कि तुम्हारी तकलीफ से, तुमने जो पेन उठाया है तो उस पेन से क्या है तुम्हारे पिछले जन्म के जो पाप हैं वो ख़त्म हो जाएं, उनसे मुक्त हो जाओ, या आने वाले जन्म की जो तकलीफ़ें हैं वो तुम्हारी नष्ट हो जाएं, they said, उन्होंने कहा। अब देखिए ये टर्म देखिए मे, मे आगे भी कुछ लाइनें हैं उसमें भी आएगा मे। ओके, देखो रिपीटिशन ऑफ सेम वर्ड और phrase, repetition of same word और phrase in successive stanzas, okay, in successive passages, मतलब आने वाले पैसेज, पैसेजेस हैं, आने वाले स्टैंजाज हैं, आने वाली लाइनें हैं, ठीक है, उनमें अगर सेम वर्ड की रिपीटेशन हो रही है बार बार, बिगनिंग, बिगनिंग में सेम वर्ड की रिपीटेशन हो रही है तो उसको बोल देते हैं एनाफोरा। ठीक है, यहाँ पर एनाफोरा हो रहा है मे की रिपीटेशन से। ओके, और अगर रिपीटेशन ऑफ सेम वर्ड और phrase, repetition of same word और phrase in successive stanzas, okay, at the end of line, that is called epiphora, anaphora और एपिफोरा या एपिस्ट्रोफी, एपिस्ट्रोफी, ओके, एपिस्ट्रोफी या epiphora. Okay, apostrophe word use करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। ओके, क्वेश्चन में आ जाए, ठीक है, एपिफोरा तो सही है, लेकिन आप लिखने के लिए कोई वर्ड यूज़ कर रहे हैं इसके लिए तो लास्ट के तो एपिस्ट्रोफी यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, because एपिफोरा एक और टर्म है। एपिफोरा का मतलब ये भी होता है कि बहुत ज़्यादा आंसू बहा देना, बहुत ही ज़्यादा रो देना, मतलब आंसुओं का समुंदर, तो इसलिए एपिफोरा वर्ड उसके लिए भी यूज़ कर देते हैं। तो आप एनाफोरा और एपिस्ट्रोफी याद रखेंगे। तो बिगनिंग में हो रही है तो एनाफोरा है, ठीक है, लास्ट में हो रही है तो एपिस्ट्रोफी है। तो ये कुछ फिगर्स ऑफ स्पीच थे। अब चलते हैं next. May the poison purify your flesh, may the poison purify your flesh of desire and your spirit of ambition, they said. उन्होंने कहा कि ये जो पॉइजन है, ये जो जहर है, वो प्योरीफाई कर दे, शुद्ध कर दे your flesh of desire, तुम्हारी बहुत सी इच्छाओं वाला जो ये शरीर है, तुम्हारी जो बॉडी है, उसको भी शुद्ध कर दे। And Your spirit of ambition, और तुम्हारी अंतरात्मा जिसमें बहुत से एम्बिशंस हैं, बहुत एम्बिशियस होती है हमारी आत्मा, उस एम्बिशियस सोल को क्या कर दे, प्योरीफाई कर दे, मतलब उसका आत्मा और शरीर दोनों को शुद्ध कर दे ये जो जहर फैला है। They sat and they sat around on the floor with my mother in the centre. तो माँ बिल्कुल बीच में थी, चारों ओर से घेर कर बैठ गए, ठीक है, ज़मीन पर नीचे बैठ गए। The peace of understanding on each face, उनके चेहरे पर क्या है, एक समझ का भाव था। माँ के दर्द को वो समझ रहे थे कि माँ को कितनी तकलीफ हो रही होगी और माँ कितने बड़े खतरे से जूझ रही है। तो ये एक तरह की समझ उनके चेहरे पर झलक रही थी। बहुत ही समझदारी के साथ वो ज़मीन पर बैठ गए। More candles, more lanterns, more neighbours, तो ज़्यादा से ज़्यादा मोमबत्तियाँ आती गई, ला-, लालटेन आती गई और ज़्यादा से ज़्यादा पड़ोसी आते गए। मतलब जैसे जैसे लोगों को पता चल रहा था कि ऐसा कुछ हुआ है पड़ोस में, तो वो धीरे धीरे इकट्ठे हो रहे थे। मोर इंसेक्ट्स, और उनके साथ जो लाइट पर आने वाले कीड़े मकोड़े होते हैं, इंसेक्ट्स होते हैं, वो भी ज़्यादा बढ़ रहे थे, क्योंकि जितनी ज़्यादा लाइट्स होंगी उतने ज़्यादा वो आएंगे। एंड द एंडलेस रेन, और कभी ना रुकने वाली बरसात हो रही थी। ऐसा लग रहा था कि एंडलेस है, ये कभी ख़त्म नहीं होगी। तो यहाँ पर हाइपरबोल हो रहा है, कभी ना ख़त्म होने वाली, तो बढ़ा चढ़ाकर बोल दिया ना, कभी तो रुकेगी, लेकिन यहाँ बढ़ा चढ़ाकर बोल दिया है एंडलेस रेन, यहाँ क्या है, हाइपरबोल है। My mother twisted through and through, मेरी माँ बार बार क्या है, ट्विस्ट, ट्विस्ट करना होता है करवटें बदलना, दर्द से कराह रही थी, तड़प रही थी और इधर उधर करवटें बदल रही थी, ठीक है। My mother twisted through and through groaning on the mat, on the mat, mat जो कालीन बिछा रखा था, जो चादर बिछा रखे थे, उसके ऊपर बैठे दर्द से कराना होता है, ग्रोनिंग, दर्द से करा रही थी। थ्रू एंड थ्रू दो बार रिपीट हुआ है, इसलिए रिपीटेशन है, अलिट्रेशन नहीं है, रिपीटेशन है, क्योंकि पूरा वर्ड रिपीट हो रहा है, तो यह क्या है, रिपीटेशन है। My father sceptic, sceptic होता है संशयवादी, रेशनलिस्ट विवेकपूर्ण, ठीक है। मेरे पिताजी जो थे वो संशयवादी थे और बड़े ही विवेकपूर्ण थे, मतलब उनकी दिमाग से काम लेना जानते थे। उनको संशय था इस बात का कि भगवान की प्रे करने से, भगवान के सामने ये करने से कि भगवान इस दर्द को ठीक कर दे, उसको पैरालाइज कर दे, ये जो गांव वाले कर रहे हैं, ऐसा करने से कुछ नहीं होगा, कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, फिर ही ठीक होगी। तो my father sceptic विवेकपूर्ण, स्केप्टिक संशयवादी और रेशनलिस्ट विवेकपूर्ण।
Trying every curse and blessing, हर तरीके का कर्स एंड ब्लेसिंग मतलब हर बुरी से बुरी चीज़ अच्छी से अच्छी चीज़ यूज़ कर रहे थे। मतलब बंदे को कोई तकलीफ़ होती है तो वो कहता है कि कितनी भी कड़वी चीज़ है या कितनी भी खतरनाक चीज़ है खानी पड़ती है तो खा लेता है, ठीक है, कि ये दवाई के रूप में कोई चीज़ खानी है। तो कर्स एंड ब्लेसिंग का मतलब यही है कि दवाई के रूप में चाहे आप कोई चीज़ कड़वी खा रहे हो चाहे मीठी खा रहे हो, अगर वो दवाई के रूप में ले रहे हो तो लेनी पड़ेगी। तो मेरे पिताजी भी हर चीज़ ट्राई कर रहे थे। कर्स एंड ब्लेसिंग दो अपोजिट टर्म हैं, to set the opposite term against each other it is called antithesis. यहाँ एंटीथेसिस हो रहा है, दो अपोजिट सेंटेंसेस हैं, अपोजिट विचार हैं, तब तो होता है पैराडॉक्स, अपोजिट विचार है तो, लेकिन अपोजिट टर्म है तो क्या है, एंटीथेसिस, एंटीथेसिस, ठीक है, ओके, विरोधालंकार, ये विरोधालंकार है। Trying every curse and blessing, powder, mixture, herb and hybrid, मतलब पाउडर बना के जड़ी बूटियों को पीस के, काफ़ी सारी जड़ी बूटियों का मिश्रण करके, कुछ जड़ी बूटियां या हाइब्रिड काफ़ी चीज़ों को मिलाकर मेरे पिताजी ट्राई कर रहे थे, क्योंकि वो विवेकपूर्ण व्यक्ति थे। उनको संशय था कि सिर्फ ऐसा करने से मदर जो उसकी वाइफ है वो ठीक नहीं होगी, पोइट की मदर ठीक नहीं होगी, उसके लिए क्या है कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। तो उन्होंने बहुत सी जड़ी बूटियां लाई और उनको ट्राई किया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। He even poured a little paraffin upon the bitten toe and put match to it. ये लाइन देखिए पिछली लाइन से बिलोंग करती है, क्योंकि उसमें पोइट ने कहा था my father tried every curse and blessing. तो कर्स में यही कहा है पोइट ने कि हर बुरी से बुरी चीज़, हर अच्छी से अच्छी चीज़ जो भी ट्राई हो सकती थी मेरे पिताजी ने की। तो he even poured a little paraffin, उन्होंने थोड़ा सा मिट्टी का तेल उड़ेला, पोर उड़ेला और पैराफिन मिट्टी का तेल kerosene, upon the bitten toe, जिस अंगूठे पर बिच्छू ने काटा था उस अंगूठे के ऊपर मिट्टी का तेल उड़ेल दिया, and put match to it, और इसको माचिस की तीली लगा दी, आग लगा दी। I watch the flame feeding on my mother, मैंने क्या देखा कि मेरी माँ को आग निगल रही थी। ऐसा नहीं कि उसकी बॉडी को आग लग रही थी, जैसे घुटने पर आग लगी हुई तो लपटें उठ रही थी, तो उसके पीछे उसकी मदर थी। ऐसा लग रहा था कि ये आग मेरी माँ को निगल रही है, ठीक है। तो I watch the flame feeding on my mother, flame feeding देखिए एफ साउंड के रिपीटेशन हो रही है, तो यहाँ तो है एलिट्रेशन, ठीक है, एफ साउंड की रिपीटेशन एलिट्रेशन, और एक क्या है, आग माँ को निगल रही है, तो इंसान के समान दिखाया जा रहा है, आग को इंसान के समान दिखाया जा रहा है, तो फ्लेम का क्या हो रहा है, पर्सोनिफिकेशन हो रहा है। फ्लेम्स का क्या हो रहा है, पर्सोनी, आग की लपटों का पर्सोनिफिकेशन हो रहा है। ओके, दो फिगर ऑफ स्पीच हैं इसमें। I was the flame feeding on my mother, I was the holy man his rite, performing his rite आएगा, ठीक है, to tame the poison with incantation, ठीक है, I was the holy man performing his rite, मतलब एक झाड़ा डालने के लिए कह सकते हैं, एक ओझा तांत्रिक कुछ भी है जो झाड़ा डालते हैं, तो झाड़ा डालने के लिए उसको बुलाया हुआ था। तो मैंने क्या देखा, वो भी अपने तंत्र मंत्र पढ़ रहा था, वो भी अपने जो अनुष्ठान वगैरह जो करना है वो कर रहा था। टू टैम द पॉइजन, उस जहर को कंट्रोल करने के लिए विद इनकंटेंशन, ठीक है। इनकंटेंशन का मतलब है तंत्र मंत्र, तंत्र मंत्र से वो उस जहर को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था। एक तरफ तो पिताजी जड़ी बूटियां लगा रहे थे, पैराफिन लगा रहे थे, एक तरफ जो ओझा था उससे भी झाड़ा डलवाया जा रहा था। तो ग्रामीण जीवन में अक्सर ऐसा होता है कि किसी को कोई प्रॉब्लम होती है तो एक तरफ से क्या है वो दवाई वगैरह लेकर आते हैं, ओके, और एक तरफ क्या होता है कि वो तंत्र मंत्र बाबा जी के पास चले जाते हैं, झाड़ा डलवाने के लिए चले जाते हैं। अब सही दवाई से हो जाता है, कृपा बाबा जी की हो जाती है, वो कह देते हैं कि आपने ठीक कर दिया। तो सुपरस्टिशन और साइंस तो एक दूसरे के अगेंस्ट हैं। सुपरस्टिशन और साइंस को दिखाया गया है कि एक दूसरे के अगेंस्ट हैं, कि लोगों में अंधविश्वास भी है और साइंस को भी वो फॉलो करते हैं, ठीक है। तो to tame the poison with incantation after twenty hours it lost its sting. बीस घंटे बाद उसका जहर खत्म हो गया। बीस घंटे बाद उसका जहर खत्म हो गया। माय मदर ओनली सैड, मेरी माँ ने सिर्फ इतना ही कहा, these line, these two lines are the soul of this poem. ये दो लाइनें जो हैं इस कविता की, इस पोएम की आत्मा है। देखो कैसे, thank God the scorpion picked on me and spared my children. माँ ने उठकर सिर्फ यही वर्ड कहे कि भगवान तेरा लाख लाख शुक्र है कि वो बिच्छू ने मुझे काटा, मेरे बच्चों को छोड़ दिया, स्पेयर कर दिया, क्योंकि मैंने वो दर्द सहन कर लिया और मैं जीवित बच गई। अगर मेरे बच्चे को काटा होता, किसी भी एक बच्चे को काटा होता, वो दर्द सहन नहीं कर पाता, वो मर जाता। तो भगवान तेरा लाख लाख शुक्र है कि बिच्छू ने मुझे काटा। उसको मरने का भी डर नहीं था। अगर वो मर भी जाती तो भी भगवान के प्रति थैंकफुल थी कि बिच्छू ने मुझे काटा। तो इस लाइन से आपको पता चल जाएगा कि सेल्फलेस लव ऑफ, निस्वार्थ प्यार।
Selfless love. Okay, a mother gives all the sweet flowers to her children and takes all the thorns of life for herself. एक माँ ऐसा ही करती है, अपने बच्चों को सिर्फ स्वीट फ्लावर देती है और ज़िंदगी के जो कांटे होते हैं वो अपने लिए चुन लेती है। ठीक है, और दूसरा, दूसरी इसकी थीम है पोर्ट्रायल है, ये मैंने बता दिया था, portrayal of Indian rural life और क्लोज निट एटमॉस्फेयर और सुपरस्टिशन, ये सारी बातें हमें एक इंडियन रूरल लाइफ के बारे में पता चलती है जो उस समय में मौजूद थी। आज भी कुछ जगहों पर ऐसा माना जाता है कि तंत्र मंत्र से क्या है, ये जहर वगैरह ठीक हो जाते हैं। तो ये थी हमारी poem night of the scorpion. मिलते हैं नेक्स्ट पोएम के साथ। Thank you very much.